So welcome students, welcome to GYAN WISDOM. आज हम क्लास 12 ALTE वालों के लिए क्लास लेकर आए हैं। Uh, आज के क्लास में हम करने वाले हैं NIGHT OF THE SCORPION। Okay, so NIGHT OF THE SCORPION जो आपका पोएम है ये लिखा गया है निसिम इज़ाकियल के द्वारा। ओके, ये मेरे लगता है मेरा कुछ कैमरा में गड़बड़ हो रहा है, चलो ठीक है, कोई नहीं, क्लास स्टार्ट करते हैं, बाद में देखेंगे रिकॉर्डिंग कैसा हो रहा है। ठीक है, चलिए। सो, अ, पहले थोड़ा सा हम ब्रीफ इंट्रो ले लेते हैं पोएट का, और उसके बाद में जो है हमारा पोएम का पूरा फाइल बना हुआ है, तो जो फाइल बना हुआ है उसी से पूरा क्लास कर पाएंगे। ठीक है, तो <clears throat> पोएट के बारे में मैं पहले थोड़ा सा बताया हूँ आपको। अ, Nissim Ezekiel was born on 16 December 1924। तो 16 दिसंबर 1924 को इनका जन्म होता है। कहाँ पे? मुंबई में, एक जीविश फैमिली में, मतलब जीव लोगों के फैमिली में। ओके, अ, एक बहुत बड़े अच्छे पोएट हैं, अ, प्ले राइट थे ये, एक्टर थे, एडिटर थे और एक क्रिटिक भी थे। ठीक है, तो ये सब इनका क्वालिटीज़ रह गया। अ, आपको यहाँ से क्या पूछा जाता है? आपको यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि इनके पोएम किस तरह के होते थे, पहला, और दूसरा पूछा जा सकता है कि आप एक दो टू पोएम इनके बारे में बता दो, इन्होंने जो भी लिखा। अगर इनको कोई अगर, अ, कोई भी अगर ऐसा पुरस्कार वगैरह मिला हुआ है तो उसके बारे में पूछ सकता है। ठीक है, कोई अवार्ड वगैरह अगर मिला हो तो। हाँ, so, uh, his poems are well known for their irony, uh, wit and his commentary on the contemporary, uh, social scenario. तो उनका जो पोएम है उसमें क्या है, पहले तो आयरनी होता है, मतलब कि, uh, विरोधाभास जैसा चीज़, कॉन्ट्राडिक्टिव, कॉन्ट्राडिक्टिव जो चीज़ होता है वो सब। देन विट, कुछ इंटेलिजेंस वाला बात रहता है, और देन क्या हमारा, uh, कमेंट रहता है इनका किसी पे, और जो कॉन्टेम्प्रेरी जो सोशल सिनेरियो है उसके ऊपर, मतलब उस समय चलने वाला जो भी सोसाइटी में, uh, मतलब जो भी मुद्दा अगर चल रहा होगा तो उसके ऊपर ये पोएट जो है लिखते थे। ठीक है, पोएम्स लिखते थे। ओके, uh, अब इसमें कुछ इनका पोएम है जैसे a time to change, uh, 60 poems, deadly man, ये सब जो इनका फेमस पोएट्री है। Uh, then, uh, a Sahitya Akademi awardee Ezekiel, इनको क्या मिला हुआ है? साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला हुआ है। इनको पद्मश्री भी मिला कब? 1988 में। Okay, the song of deprivation, Heera Bansode and the sleeping Bansode, और क्या है स्लीपिंग पिल, ये सब जो इनके क्या है एक्लेम्ड प्लेज है। प्लेज माने नाटक। ठीक है, तो बहुत सारे इन्होंने क्या किया, नाटक भी लिखा है, उसका नाम भी यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, और ये सब जो इंडिया में इंडिया के बाहर दोनों जगह चलते हैं, मतलब उसको, आ, लोग प्ले करते हैं। और ही डाइड ऑन नाइन दिसंबर, नाइन जनवरी 2004 at the age of 79 in Mumbai. और मुंबई में मर जाते हैं कब? 9 दिसंबर को, ठीक है, 9 जनवरी को, ठीक है, 2004 में। ओके, सो ये रहा हमारा किसके बारे में, पोएट के बारे में एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन था, तो उतना ही आपको देखना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। अब हम पहुंचते हैं अपने पोएट के ऊपर, सॉरी पोएम के ऊपर। सो NIGHT OF THE SCORPION written by Nissim, Nissim Ezekiel. Okay, so बहुत ही अच्छा सा पोएम है, हमें ज़्यादा इस पर स्ट्रेस नहीं लेना है और मैं इस पोएम को इसलिए चूज़ कर रहा हूँ क्योंकि आप सभी लोग बहुत ही ईजिली पोएम को समझ भी जाओगे और जो भी Question Answer आएंगे आप कर पाओगे, ठीक है। अ, हालांकि मैंने आपको बता ही दिया है कि ALTE का जो नोट्स है वो आपको सिर्फ नहीं मिल सकता है, पूरा कोर्स आपको लेना पड़ेगा, अ, क्योंकि उसका कुछ रीज़न है, मैं आपको कितना बता चुका हूँ, है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। I remember the night my mother was stung by a scorpion. तो आप जो हो ना, जब इसको पढ़ोगे ना, तो इसको पोएम ऐसा मत पढ़ो, आप इसको पूरा एक सेंटेंस टाइप पढ़ो, पूरा एक एक सेंटेंस ही है, ठीक है। तो मुझे वो रात याद है जिस रात को क्या हुआ था, मेरी माँ को एक स्कॉर्पियन ने, एक बिच्छू ने क्या कर लिया था, डंक मार दिया था। Ten hours of steady rain, steady माने लगातार होते रहने वाला, ठीक है। So ten hours of steady rain had driven him to crawl beneath the sack of rice. Rice मतलब चावल, चावल के बोरे के नीचे का जो जगह होता है उस जगह पे वो पहुंच गया था, उसके अंदर वो पहुंच गया था। कौन? बिच्छू। कैसे? क्राउल करते हुए, ठीक है, चलते हुए। क्यों? क्योंकि दस घंटे से लगातार क्या हो रहा था, स्टीडी रेन हो रहा था, मतलब ल-, दस घंटों से लगातार बारिश हो रहा था, जिसके कारण जो है वो बिच्छू कहाँ पहुंच जाता है, पोएट के घर में पहुंच जाता है, वांडर करते हुए, घूमते हुए, ठीक है। और जाए कहाँ छिप जाता है वो, राइस के बोरा के नीचे छिप जाता है, चावल के बोरे के नीचे छिप जाता है, ठीक है। तो पहला स्टांजा में हमें यही मिला है। ओके, आगे देखते हैं। Parting with his poison flash, चमकदार, ठीक है, a diabolic tail in the dark room, he risked the rain again. अच्छा, होता क्या है, अपने जहर को छोड़कर, ठीक है, पार्ट विथ मतलब क्या है पर छोड़ना, तो अपने जहर को छोड़कर, कहाँ पे छोड़कर, मेरी माँ के शरीर में, ठीक है, ऑथर के माँ के शरीर में, मतलब ऑथ-, ऑथर के माँ को तब तक वो डंक मार लिया था, और उसके बाद में उसका जो डायबोलिक टेल है, मतलब जो शैतानी, शैतानी, हाँ, या फिर जो, अ, इल बोल सकते हो, हाँ, बुरा, तो जो खतरनाक जो उसका जो पूंछ है उसको चमकदार है जो, ठीक है, चमकदार भी है, हाँ, और वो लेकर कहाँ जाता है, एक डार्क रूम में जाता है, ठीक है, take, tail in the dark room, मतलब कि डार्क रूम में जाके उसने क्या किया, माँ को काट लिया है, ठीक है। He risked, he risked the rain again, और वो फिर से कहाँ चला जाता है, फिर से वो बारिश में चला गया, ठीक है। सो it's like कि, अ, जो स्कॉर्पियन है वो आता है, मम्मी को डंक मार दिया, मतलब मम्मी को काट लिया, और then वहां से वो क्या होता है, चला जाता है कहाँ, फिर से बारिश में, ठीक है। The peasants came like swarm of flies, और जो पीजेंट्स है, जो गांव के जो लोग हैं, वो चले आते हैं, कैसे, like swarm of flies, flies माने मक्खी, और स्वार्म मतलब यहाँ पर क्या है, झुंड है, ठीक है। तो मक्खियों के झुंड के जैसा, मतलब कि बहुत सारे लोग, हाँ, क्राउड ऑफ पीपल, हाँ, दे कैम, वो चले आते हैं, and buzzed the name of God, और भगवान का नाम जो है ना भिनभिनाने लगते हैं। बजिंग जो है वो कौन करते हैं, वो जो कीड़े मकोड़े होते हैं ना, वो लोग बजिंग करते हैं ना, बूम करते रहते हैं वो वाला, ठीक है। So buzzed the name of God a hundred times, हजारों बार, सैकड़ों बार, सैकड़ों बार जो क्या किया, भगवान का नाम लिया। क्यों? To paralyse the evil one, ताकि जो एविल वन है वो कौन है, वो है हमारा स्कॉर्पियन, ठीक है। जो स्कॉर्पियन है वो स्कॉर्पियन का बात किया जा रहा है, ठीक है। सो स्कॉर्पियन को पैरालाइज करने के लिए, ठीक है, किसको, स्कॉर्पियन को पैरालाइज करने के लिए, ताकि वो जाए क्या हो जाए, कहीं पे रुक जाए, हाँ। और क्यों ऐसा बोल रहा है वो हमें बाद में पता चलेगा इसी, अ, अगले स्टैंजा में, हाँ। तो उसको पैरालाइज करने के लिए लोगों ने क्या किया, भगवान का बहुत बार क्या किया, नाम लिया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। With candles, with कैंडल्स एंड लैंटर्न्स, ठीक है, तो बहुत सारे लोग मोमबत्ती लेके आए, कुछ लोग जो है क्या लालटेन लेकर आए, ठीक है। और यहाँ पे लैंटर्न जो है ये लालटेन के लिए यूज किया गया है, तो आपके पास बस लालटेन याद रखना है। हाँ, थ्रोइंग जाइंट स्कॉर्पियन शेडो, ठीक है, on the mud baked walls they scat they searched for him. तो अब लोग जो है क्या है, अब मान लो मैं एक यहाँ पर ले लिया क्या चीज़, लालटेन ले लिया, इसका एक मेरे ऊपर क्या पड़ रहा होगा, लाइट पड़ रहा होगा, जिसका एक पीछे इमेज बन रहा होगा, और वो जो इमेज है वो कैसा लग रहा है, बड़े बहुत जाइंट, बहुत बड़ा सा स्कॉर्पियन के जैसा लग रहा है, ठीक है। कहाँ पर, on the mud baked, uh, walls, मतलब कि मिट्टी से बना हुआ जो वॉल है वहां पे, ठीक है, बड़ा सा क्या हो रहा था, एक स्कॉर्पियन का पिक्चर शेडो बन रहा था। दे सर्च फॉर हिम, लोगों ने क्या किया, उसको ढूंढने लगा, ठीक है, उस स्कॉर्पियन को ढूंढने लगा। ही वाज नॉट फाउंड, लेकिन वो मिला नहीं। दे क्लिक्ड देयर टंग, उन्होंने क्या किया, अपने टंग को क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक मतलब फोटो खींचने वाला क्लिक नहीं है, अ, जो आप देखोगे ना, अ, आदिवासी लोग या फिर जो होते हैं ना, अ, कुछ लोग होते हैं ना उलू उलू, मतलब क्या बोलते हैं उलू, सॉरी ऐसा नहीं, हाँ उससे कुछ आवाज़ निकालते हैं ना, <laughs> उससे कुछ एक आवाज़ निकालते हैं टंग को करके ना, आदिवासी टाइप लोग ना या वनवासी लोग, तो उस तरह से उन्होंने क्या किया, कुछ अपना एक रिचुअल टाइप किया, ठीक है। <clears throat> With every movement that the scorpion made his poison moved mother's blood they said. अच्छा, उनका लॉजिक क्या था, वो क्यों ढूंढ रहे थे स्कॉर्पियन को, इसलिए जैसे जैसे जो स्कॉर्पियन है वो मदर से दूर जा रहा है, जैसे जैसे वो मदर से दूर जा रहा है, every moment he was making the poison of him या his poison was, uh, growing, ठीक है, इन द मदर्स बॉडी, ठीक है। तो जैसे जैसे वो दूर जाते रहेगा मम्मी से, उतना ही क्या होगा, पॉइजन जो है मम्मी के शरीर में बढ़ते रहेगा, इसीलिए उसको जल्दी से या जहां है वहीं पे वो रुक जाए, ठीक है, या उसको मार दिया जाए, ऐसा कुछ होगा इनका, अ, थॉट, ठीक है। मे ही सिट स्टिल ना, हो, मतलब वो रुक जाए थोड़ी देर के लिए, स्कॉर्पियन जो है थोड़ी देर के लिए रुक जाए, ऐसा वो लोग कह रहे थे। May the sins of your previous birth be burned away tonight they said. और वो क्या कह रहे थे कि हो सकता है कि आज जो है ना इस दुख को झेल कर तुम्हारा जो पिछले जन्म का जो पाप है ना वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है, जल जाएगा, बराबर हो जाएगा। हाँ, may your suffering decrease the misfortune of your next birth they said. और फिर वो क्या कहते हैं कि हो सकता है कि आज जो तुम्हारा जो दर्द है, इस दर्द को तुम जो, अ, सह रही हो, इससे क्या होगा, तुम्हारा आने वाला अगले जो जन्म होगा उसमें तुम्हारा जो मिसफॉर्चून है, जो अभाग्य है, वो खत्म हो जाएगा, ठीक है, दुर्भाग्य तुम्हारा खत्म हो जाएगा, मतलब तुमको अभी जो तुम्हें दर्द मिल रहा है इसका फल तुम्हें बाद में मिलेगा, ठीक है, पुण्य के रूप में मिलेगा, अच्छा मिलेगा, ऐसा वो बोल रहे हैं। May the sum of all devil balance the balance this unreal world, ठीक है, और तुम्हारा जितना भी एविल, तुमने जितना भी अभी तक जो भी गलत काम किया है उस सभी का सम जो है ना वो बैलेंस करेगा किसको, इन दिस अनरियल वर्ल्ड, इस अनरियल वर्ल्ड में किस चीज को बैलेंस कर देगा, तो यहाँ पर देखते हैं, against the sum of good become diminished by your pain, मतलब कि तुम्हारा जितना भी पुण्य है पाप है इन सभी का आज जो है ना बराबर हो जाएगा। तुमने जितना भी पाप किया है, तुमने जितना भी पुण्य किया है, वो सब जो है क्या हो रहा है, एडजस्टमेंट चल रहा है, ठीक है। ये थोड़ा सा आगे पीछे हो गया। हाँ, may the, uh, may the poison purify your flesh, ठीक है, यहाँ पे मांस के लिए। तो ये जो, जो पॉइजन है ना, ये तुम्हारे फ्लेश को, हाँ, ऑफ डिजायर, तुम्हारा जो शरीर का जो इच्छा है उसको क्या कर दे, जला दे, खत्म कर दे, ठीक है, प्यूरिफाई कर दे, शुद्ध, शुद्ध कर देगा। कौन? ये जहर। And your spirit, spirit of ambition, और तुम्हारी जो इच्छाओं का जो आत्मा है, इच्छाओं, तुम्हारा जो इच्छा है, इच्छा शक्ति है, उन सभी को भी क्या कर देगा, ये खत्म कर देगा, जो लालसा है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। एंड दे सेट अराउंड, और उसके बाद में क्या होते हैं, वो मम्मी अगर यहाँ पे है तो उसका आगे पीछे वो बैठ जाते हैं, ठीक है। Sat around on the floor with my mother in the centre, mummy कहाँ पे है, सेंटर में, और लोग जो आगे पीछे क्या हो जाते हैं, बैठ जाते हैं, ठीक है। The peace of understanding on each face, और हम सभी लोग क्या देख पा रहे थे कि सभी के चेहरे पे क्या है, एक समझ आ रहा है, ठीक है, ऐसा लग रहा है कि सभी जो है समझ रहे हैं उस बात को, तो वहाँ पे शांति है, समझदार होने का, समझ, एक दूसरे को समझने का एक शांति वहाँ पे फैला हुआ है सभी के चेहरे पे, ठीक है। More candles, more lanterns, more neighbours, ठीक है, ज़्यादा, अ, कैंडल जलाया गया, ज़्यादा लोग लैंटर्न लेकर आ रहे हैं, ज़्यादा जो क्या हो रहा है, नेबर्स हो रहे हैं, पड़ोसी बहुत ज़्यादा आ गए। मोर इंसेक्ट्स, बारिश हो रहा था तो इंसेक्ट्स भी आ रहा होगा। एंड द एंडलेस रेन, और रेन जो है अभी भी चल ही रहा है, खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। माय मदर ट्विस्टेड, मेरी माँ जो है ट्विस्ट होती है, ट्विस्ट मतलब यहाँ पर मतलब क्या है, वो उलट पुलट होना, ठीक है। Through the, through and through groaning on mat, मेरी माँ जो है कराह रही थी, क्योंकि उन्हें क्या हो रहा था, दर्द हो रहा था, पीड़ा होता, और उसी दर्द के कारण वो क्या कर रही थी, कराह रही थी और करवट ले रही थी, इधर उधर इधर उधर मैट पर करवट ले रही थी, ठीक है, चटाई पर करवट ले रही थी, ओके। My father, और इसके जो पिताजी उनके बारे में थोड़ा बताया गया है। My father was a sceptic rationalist trying to, uh, trying every curse and blessing. मेरे पिताजी जो है सेप्टिक पर्सन है। सेप्टिक का मतलब होता है वन हु क्वेश्चंस एवरीथिंग। आप कुछ बोलोगे ना तो होता नहीं है कि आप मुझे आशीर्वाद दो तो मैं उम्र थोड़ी ना बढ़ जाएगा ना, आप मुझे श्राप दो तो मैं मर थोड़ी ना जाऊँ, जाऊँगा, ऐसा होता है ना। तो वो ऐसे वो लोग हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन करते हैं हर चीज़ को, लॉजिक ढूंढते हैं, रेशनलिस्ट पर्सन है। तो वो जो है हर एक कर्स और ब्लेसिंग को क्वेश्चन करते थे। हाँ, <clears throat> वो क्या करते हैं, पाउडर, मिक्सचर, हर्ब, हाइब्रिड, अ, जो भी है, जो भी मिक्सचर हो, अ, सब लगा होगा, मतलब सब कुछ ट्राई वो भी कर रहे हैं अपने तरफ से कि दर्द जो है कम हो जाए, ठीक है। He even poured a little paraffin. Paraffin, uh, it's like, uh, petroleum material, जो कि आप बोल सकते हो केरोसिन है यहाँ पर। तो थोड़ा सा जो है क्या केरोसिन लेकर जहाँ पे दर्द हो रहा है वहाँ पे थोड़ा सा केरोसिन डाल दिया जाता है। तो ऐसा पहले किया जाता था, जैसे कि मुझे याद है एक बार मेरे पाँव में बहुत बड़ा सा कांटा चुभ गया था, तो, अ, मेरी जो, अ, नानी थी उन्होंने क्या किया, अ, उस पर हल्का सा वो आग लेकर और आग से जला दिया, ठीक है। तो वो लॉजिक कुछ ऐसा होता है कि आपका जो स्किन होता है, चमड़ा जो होता है ना, वहाँ पे अगर यहाँ पे कुछ अगर हो गया है, कट गया, जल गया, ऐसा कुछ भी अगर हो गया है, घुस गया है, तो क्या करेगा, जलाया जाएगा, तो ये जो, ये जो सेल्स हैं ये डेड हो जाएंगे ना। जब डेड हो जाएंगे तो क्या होगा, वो दर्द नहीं करेगा। तो इससे क्या होगा, अंदर का जो सेल्स है ना वो इन्फेक्शन के मतलब प्रभाव में नहीं आएगा, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर उनके पिताजी ने किया, ठीक है। वो थोड़ा मिट्टी का तेल डाल के और थोड़ा सा वही जला वला दिया। अपन हर बिटन टू, कहाँ पे, अंगूठा पे काटा था, यहाँ से क्या पता चला, अंगूठा पे काटा था। Put a match on it, और उसके बाद में क्या किया, आग लगा दिया, ठीक है, सेट फायर।
हाँ, put a match on it. I watched the flame feeding on my mother, और फिर मेरी माँ के मतलब पाँव से जो फ्लेम जो निकल रहा था मैंने उसे भी देखा। I watch the holy man perform his rites, और एक कोई बाबा टाइप लोग होंगे या साधु होंगे, हाँ, उन्होंने क्या किया, वो कुछ अपने राइट्स कर रहे थे, ठीक है, मतलब वही वो झाड़ फूक टाइप वैसा कुछ कर रहे होंगे, तो वो भी मैंने देखा। टू टेम द पॉइजन, ताकि पॉइजन क्या हो जाए, घट जाए, कम जाए पॉइजन का पावर, विथ इन कैंटेशन, ठीक है, और जादू जो होता है ना, जादू से क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, ठीक है, झाड़ फूक से खत्म हो जाएगा दर्द, ऐसा वो कर रहे थे, ठीक है। आफ्टर ट्वेंटी आवर्स, बीस घंटे के बाद, इट लॉस्ट इट्स स्टिंग, ठीक है, और क्या हो गया, बीस घंटे के बाद में वो दर्द जो है ना वो खत्म हो गया, ठीक है। माय मदर, सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है पोएट का, पोएम का लास्ट में यही है, और आपके एग्जाम के लिए बीइंग अ टीचर मैं अगर रहता पेपर सेट करना तो मैं यहीं से क्वेश्चन पूछता, ठीक है, क्योंकि यहीं पे मेन बात है। माय मदर ओनली सेड, मेरी माँ जो है सिर्फ कहती है बीस घंटे तक, हाँ, बीस घंटे तक वहाँ दर्द हुआ है, दस घंटे तक बारिश हुआ है, बीस घंटे तक वो दर्द हुआ है, और उसके बाद जब वो उठती है तो क्या कहती है, देखो, thank God the scorpion picked on me, ना भगवान तुम्हारा शुक्रिया है कि जो स्कॉर्पियन है उसने मुझे चुना है, हाँ, एंड स्पेयर्ड माई चिल्ड्रेन, और मेरे बच्चों को छोड़ दिया है, मतलब कि मेरे बच्चों को नहीं काटा, मुझे काटा। इसके लिए अंत में माँ जो है क्या करिए, थैंक करिए किसको, भगवान को, ठीक है। Okay, so this was the poem, I hope कि आपको समझ में आया होगा। हम्म, और बीच में मैंने थोड़ा सा इधर उधर के ले लिया तो मतलब मुझे खुद वो सही नहीं लगा, क्योंकि एक क्लास अलग चीज़ होता है और <laughs> ऑनलाइन में एक अलग तुक बनता है ना। चलिए, जो लोग आप लोग बहुत दिनों से आप लोगों का क्लास नहीं आ रहा था ऑल्टी का, तो आएगा अभी थोड़ा सा वो बी एम वालों के लिए थोड़ा करा देते हैं, बी कॉम वालों का, उन लोगों का तो अब एग्जाम भी आ जाएगा कुछ दिन बाद, अभी सेशनल चल रहा था इसलिए मैंने कुछ एक सेशन उन लोगों का ले लिया। सो, ये हमारा नंबर है 7002456896। आप चाहो तो पूरा कोर्स ले सकते हो ऑल्ट इंग्लिश का और इंग्लिश का, ठीक है। ऑल्टी सिर्फ लोगों का ये रेट है, इंग्लिश का ये है और ऑल्टी इंग्लिश का ये वाला है, ठीक है। और सबसे मिनिमम कॉस्ट है आपका, और <clears throat> इससे पहले कि जितने भी क्लास है सबके सब आपको रिकॉर्डेड मिल जाएंगे, तो कोई इशू नहीं है। और इसके अलावा आप चाहो तो मुझसे क्वेश्चन कर ही सकते हो। आ, हम चा-, हम पूरा ट्राई करेंगे कि आपका अक्टूबर तक ही आपका पूरा सिलेबस खत्म कर दे, एक टॉपिक को छोड़कर, ताकि उस टॉपिक के लिए आप मुझसे कनेक्टेड रहो टिल दिसंबर एटलीस्ट, ठीक है ना। आ, सो अगर आप इंटरेस्टेड हो कोर्स लेने में तो फटाक से WhatsApp करना, ओके। और जब आप ये लोगे तो आपको, आपको, अ, ऑल्टी का नोट्स भी मिल जाएगा, इंग्लिश का नोट्स मिल जाएगा, ओके। और ग्रामर वगैरह हम सारा ही करते हैं, ओके। सो चलो बाय बाय, मिलते हैं अगले क्लास में, थैंक यू। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करना। देखो ऐसा है ना कि अगर मैं ट्वेल्व वालों के लिए बनाता हूँ तो बीकॉम वाले गुस्सा होंगे, बीकॉम वालों के लिए बनाता हूँ ट्वेल्व वाले गुस्सा होंगे, तो एक दूसरे सपोर्ट करते हैं। हाँ, अभी आप लोग के लिए आया है, कुछ दिन बाद फिर उन लोग के लिए भी आ जाएगा, है ना। सो वीडियो को लाइक करो, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर लो पहली बार आए हो तो, और शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, जितना हो सके उतना शेयर करो, ओके। जैसे कि आप देख रहे हो ना कि मतलब मेहनत तो अपना उतना ही हो रहा है, बट उतना ग्रोथ आपको नहीं दिख रहा होगा चैनल पर ना, तो वो कब होगा जब आप लोग उस पर सपोर्ट करोगे। ओके, बाय बाय, मिलते हैं अगले क्लास में, thank you and best of luck.